वैसे तो आपने गेहूँ, मक्का, कपास के उत्पादन के बारे में सुना होगा और देखा भी होगा, लेकिन क्या कभी आपने Snake Farming यानी कि साँपों की खेती के बारे में सुना है? अब हमें मालूम है कि सांप का नाम सुनते ही आपके रोंगटे खड़े हो गए होंगे, लेकिन कोई बात नहीं, आज की हमारी इस वीडियो को देखकर आप और भी ज्यादा हैरान हो जाएँगे कि किस प्रकार बिना डरे सांपों का उत्पादन किया जा रहा है। तो चलिए साथियों, बिना देरी किए आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, चीन के गाँव में जहां करीब 30 लाख से भी ज्यादा की संख्या में जहरीले से जहरीले सांप पाए जाते हैं और पैदा किए जाते हैं। इस गांव का नाम है जिसिकियो। ये गांव चीन में Snake Farming के लिए काफी ज्यादा मशहूर है। गांव की आबादी लगभग 1000 के करीब है, जिससे ये पता चलता है कि यहाँ का हर शख्स लगभग 30,000 के करीब सांप पाला करता है। पाले जाने वाले सांपों की प्रजाति में किंग कोबरा, अजगर और भी कई खतरनाक तरह के सांप यहाँ पर पाले जाते हैं। हम आपको बता दें कि यहाँ के लोग सांप से डरते नहीं हैं, लेकिन यहाँ के स्थानीय लोगों के मुताबिक यहाँ पर इनको सिर्फ एक ही सांप से डर लगता है, जिसका नाम है फाइव स्टेप स्नेक। हम आपको बता दें कि आखिर क्यों इस सांप का नाम फाइव स्टेप स्नेक रखा गया। दरअसल साथियों, उसके पीछे एक दिलचस्प कहानी है। यहाँ के लोगों का मानना है कि इस सांप के काटने के बाद इंसान सिर्फ 5 कदम ही चल पाता है, बस इतने में उसकी मौत हो जाती है। इस गाँव के लोग सांपों का उत्पादन इसलिए करते हैं क्योंकि वे सांप के अंगों और जहर को बाजार में बेच सकें। क्या आप इन सांपों के जहर की कीमत का अंदाजा लगा सकते हैं? हम बता देते हैं, यहाँ 1 लीटर सांप के जहर की कीमत 3.5 करोड़ रुपए के आसपास होती है। और इतना ही नहीं, चाइना में सांप की मीट को बेहद पसंद किया जाता है। यहाँ आपको ज्यादातर सांप के तरह-तरह के डिशेस देखने को मिल जाएंगे। यहाँ के लोगों के खान-पान के हिस्से में सांप का मीट बेहद पसंद किया जाता है। आप यहाँ देख ही सकते हैं कि कैसे सांप के मीट को कट करके पैक किया जा रहा है। चलिए दोस्तों, अब हम आपको बताते हैं इस गाँव में कब से Snake Farming की जा रही है और किसने सबसे पहले सांपों की खेती करना शुरू किया। जी हाँ, सांपों की फार्मिंग की सबसे पहली शुरुआत यांग हॉकचेंग ने की थी। यांग हॉकचेंग से जब पूछा गया कि आपने Snake Farming करना शुरू क्यों किया, तो उन्होंने बताया कि वे एक बार बहुत ही गंभीर रूप से बीमार पड़े थे और खुद के इलाज के लिए उन्होंने एक जंगली सांप को पकड़ा था और इसी दौरान उन्होंने सांप से जुड़े कारोबार का उनके दिमाग में ख्याल आया। उन्होंने सांपों को पालना शुरू कर दिया और जब इन सांपों से उनका बिजनेस बढ़ने लगा तो गांव के दूसरे लोगों ने भी इस तरीके को अपनाना शुरू कर दिया। आज इस गांव में 100 से भी ज्यादा Snake Farming फार्म है। ऐसा बताया जाता है कि सांपों को फार्म में बूचड़ खाने से ले जाने के बाद सबसे पहले उनका जहर निकाला जाता है और फिर कुछ देर के बाद इनका सिर काट दिया जाता है और इसके बाद सांपों को काट कर उनका मीट निकालकर अलग रख दिया जाता है। साथ ही शरीर की चमड़ी को अलग करके इन्हें धूप में सुखाया जाता है और इस तरह सांपों के खाल से दवाइयां और तरह-तरह के बैग्स बनाए जाते हैं। लेकिन अफसोस की बात यह है कि आज चीन में Snake Farming को पूरी तरह से कुछ समय के लिए बंद कर दिया गया है, जिसकी वजह से चीन में कोरोना महामारी की वजह से जीवों का मांस खाना या फिर उनका कारोबार करना या इन जीवों को पालना चाइना सरकार ने पूरी तरह से प्रतिबंध कर दिया है। और हमारा मानना है कि ये कोई गलत नहीं है, बल्कि बिल्कुल सही काम किया गया है। नहीं तो और भी कोरोना जैसी न जाने कितनी महामारियां हमारे पूरे विश्व को बर्बाद कर देती।
लेकिन ऐसे में चाइना के कई लोगों में लोग बेरोजगार भी हो गए। इस बैन की वजह से इस गांव में लोग Snake Farming का काम नहीं कर पा रहे हैं। जिसिक्यो का 75 वर्षीय याग यगुका से जब उसके बारे में पूछा गया तो उन्होंने बताया कि उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी में सिर्फ सांपों को ही पालने का कारोबार किया है, लेकिन चीन में वन्य जीवों पर लगे प्रतिबंध ने अब उनकी मुश्किलें बढ़ा दी हैं। साथ ही साथ उन्होंने ये भी बताया कि अब ये कारोबार करना उनके लिए आसान नहीं है। पहले सांपों को पाला करते थे और इस गांव के अधिकतर लोग भी Snake Farming में लगे रहते थे, लेकिन सरकार के प्रतिबंध के बाद अब इनके पास इतना पैसा नहीं बचा कि अब ये फिर से इस काम को शुरू कर सकें। इसके अलावा हम आपको बता दें कि पूरी दुनिया के लिए सिरदर्द बनी कोरोना महामारी चीन के वुहान से सुपर मार्केट से ही दुनिया में फैली थी, लेकिन अभी भी इस बात का पूरी तरह से खुलासा नहीं हुआ है। अब ये बात कितनी सच है, क्योंकि जिसिक्यूक में सैकड़ों लोग Snake Farming में लगे हुए थे, आज वो बंद हो चुके हैं, बेरोजगार हो चुके हैं और जो कल तक लोग सांपों को रखने के लिए अपने घरों में खांचे बनाए हुए थे, आज वो पूरी तरह से खाली हो चुके हैं। लेकिन चीन ने ये प्रतिबंध हमेशा के लिए नहीं लगाया, कुछ समय के लिए लगाए हैं। आज चीन पशु संरक्षण और महामारी से जुड़े कानून में बदलाव करना चाहता था ताकि इस प्रतिबंध को आगे भी चलाया जा सके। इसके अलावा वन्य जीवों पर लगे प्रतिबंध के कारण चीन के उस तरीके के रेस्टोरेंट जो कि अजीबोगरीब जानवरों का मीट पेश किया करते थे, थालियों में सर्व किया करते थे, आज उनका काम पूरी तरह से बंद हो चुका है। हम आपको बता दें कि इन रेस्टोरेंट का बंद होने का सबसे बड़ा कारण यह है कि सांपों का कारोबार कब बंद हो जाए मालूम नहीं, क्योंकि यहाँ के ज्यादातर रेस्टोरेंट में सांपों का मीट और सूप ही सर्व किया जाता था, लेकिन इसकी फार्मिंग को बैन करने के कारण इनका रेस्टोरेंट चल नहीं पा रहा। साथियों, खबरों के मुताबिक Snake Farming के बंद होने पर चीन के लोग इन सांपों को मारकर इनकी चमड़ी को तस्करी कर रहे हैं और अपना जीवन व्यतीत कर रहे हैं। जैसे चाइना के लोगों के लिए सांप खाना कोई नई बात नहीं है, लेकिन हम आपको बता दें कि चाइना के लोग सिर्फ सांपों को नहीं बल्कि चमगादड़, कुत्ता, बिल्ली, मेंढक, ऑक्टोपस और इससे भी बड़े-बड़े खतरनाक जानवरों को बड़े चाव से खा जाते हैं। जी हाँ, यहाँ के लोग मगरमच्छ की मीट को भी काफी पसंद करते हैं। वैसे हमें भी थोड़ा सा दुख हो रहा है उन लोगों के लिए जिनकी रोजी रोटी सिर्फ सांपों का उत्पादन से चल रही थी। इसलिए हम आशा करते हैं कि चीन की सरकार उन लोगों के लिए कुछ ना कुछ तो जरूर करेगी ताकि वो लोग भी अपनी रोजी रोटी अच्छे तरीके से चला सकें। लेकिन आप ही बताइए दोस्तों, क्या चाइना की सरकार को ये नियम हमेशा हमेशा के लिए लागू कर देना चाहिए? क्योंकि जंगली जानवरों को खाकर तरह तरह की बीमारियां हम इंसानों में दाखिल होती जा रही हैं और अगर वो भी कोरोना जैसी महामारी संक्रमण फैलाने वाली हुई तो ऐसे में मनुष्य जाति का विनाश हो सकता है। इसीलिए जीवों का इस प्रकार से हत्या करना और उन्हें मीट के तौर पर थाली में परोसना हमारे ख्याल से अब बंद कर देना चाहिए। वैसे आपका क्या मानना है, हमें comment सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। तो दोस्तों, आज के हमारी इस वीडियो में बस इतना ही और साथियों, हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। साथ ही दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो पर कोई राय देनी है तो आप हमें comment कर सकते हैं। हमें आपके कमेंट्स का बेसब्री से इंतजार रहता है। और दोस्तों, अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को Subscribe कर लें, क्योंकि हम आपके लिए रोज इस तरह के वीडियोस बनाते रहते हैं। देखने के लिए शुक्रिया।